एमसी अंदवादी उना 118 करोड नू देवाडू फूक्यू एमसी नू अंधेर नगर नी गंडू राजा जेवू शासन EWS आवास बनाव्या परंथू फाडव्या नहीं बार वर्ष पहला EWS आवास बनावामाव्या था अंते एमसी आवास तोडवानी कामगिरी करी चे कश्यप अमाली साथे जोड़ायला चे कश्यप जे प्रमाने एमसी नू अंधेर नगरी जेवु शासन सामे आवी रहो चे बार वर्ष पहला आवास बनावामा आवे चे हवे आ वटवाना आवास हो छे EWS ना तेने तोड़ी पाडवानी कामगिरी चे कोर्पोरेसंद वारा करवामा आवी रही चे महत्वन नू छे के एकचो एंसी करोटना खर्चे आवा चे ते बनावाया हता ने तिनी फालावनी चे अतियार सुधी ना करवामा आवी सवाल अने उठी रहा चे के आखरे अतियार सुधी फालावनी चे ते केम ना करवामा आवी विपक्स नेता सेजाद खान पठान नहीं पहुंचे तेनी साथे अपने वाद करेशू सेज़ाद भई एक्टो एंसी करोड़ना खर्चे आवास बनिया फाड़ा उनी नहां थाई अन्तिय तोड़वाने काम किती भारत्य जिंता पार्टी के राज में गरीब आवास के नाम पर भी कई ना कई ब्रस्टाचार होना शुरू हो चुका है हाटकेश्वर जैसी घटना के बाद भी एमदाबाद मुंसिपल कॉर्परेशन में और चुकाने वाले ब्रस्टाचार सामने आ रहा है वटवा आवास जिसका निर्मान 2011 के दोरान किया गया था और उद्देश्य यही था कि गरीबों को मकान दिया जाए लेकिन इदर कुछ विपरीथी कारिये हुआ गरीबों को आवास तो नहीं दिया गया लेकिन उन गरीबों के आवास के नाम पर करोड रुपे ब्रस्टाचार किया गया जे एनन यू आरेम के अंतरगत उस समय 180 करोड की लागस से इन आवासों को बनाया गया था लेकिन गरीबों को नहीं मिल पाया सिर्फ 14 वर्स में ही ये सारे आवास जरजरित हो गए और उसे आथ तोड़ने की नौबत आ चुकी है कई ना कई भारत्य जिन्ता पार्टी ये कहती थी कि हर जुपड पट्टी को पका मकान दिया जाएगा लेकिन भारत्य जिन्ता पार्टी के इराज में जुपड पट्टी के नाम पर करोड़ों रुपे का ब्रस्टाचार हुआ है आज कॉंग्रेस पार्टी स्तरपल आकर विजिट जब कर रही है तो करीबन ये देखा जा रहा है कि आदे से जादा मकान तो एमदाबाद मुंसिपल कॉर्पोरेशन द्वारा तोड़ भी दिये गए है आज चार बजे मेर स्री को आविदन पत्रत देकर सीबी आई तपास की मांग की जाएगी कि गरीबों के आवास के नाम पर यदि भारतिय जिन्ता पाटी ब्रस्टा चार करती हो और उन कॉंट्रेक्टरों को जिन्होंने 2011 में काम किया था उन कॉंट्रेक्टरों ने करोडों रुपे की कमानी कर ली उनका पेमेंट ले लिया उन संबंदित अधिकारियों पर क्या कारवाई भारतिय जिन्ता पाटी करेगी ये सबसे बड़ा सवाल उठता है दो कंपनियों के दोरा काम किया गया था एक का नम सिंटेक्स नाम की कंपनी थी MV Omni नाम की कंपनी के दोरा उन दोनु कंपनियों के द्वारा इस पूर्य आवास का निर्मान किया गया था लेकिन कही ना कई कुछी वर्सों में इस पूर्य आवास को जरजरित गोशित कर दिया गया आज सबसे बड़ा सवाल तो ये उड़ता है कि एक तरफ प्रजा के पैसों को कही ना कई भारत्य जंतापाटी भ्रस्टाचार के रूप में यूज कर रही है ये कही ना कई संका पैदा करता है सबसे बड़ी बात तो यह कि एमदावाद मुंसिपल कॉर्पोरेशन के पास कोई नीती और कोई नियम नहीं है इतने करोडों के आवास बन जाते हैं उनको गरीबों को नहीं दिया जाता है सबसे बड़ी विफलता तो यही है एक तरफ गरीबों को आवास देने के लिए जब ड्रॉर किये जाते है तब हजारों की तादात में फॉर्म बरे जाते है लेकिन वटवा विस्तार में जो हजारों की तादात में आवास पड़े हुए थे जब उन्हें नहीं दिया गया तो यह साफ संका पैदा करता है कि भारत्य जंता पाटी ने 14 वरसों में वटवा हाउजिंग के साथ ऐसा तो क्या खिलवाड किया किसके फाइदे के लिए खिलवाड किया कहीं ना कई इसलिए कॉंग्रेस पार्टी आज चार बजे जाकर सीबिया इतपास की मांग करने वाली है स्तानिक राजकारन के साथ साथ मैं मानता हूँ के एमदाबाद मुनसिपल कॉर्पोरेशन पूरा ही जवाबदार है इसमें उस समय के मेर से लेकर उस समय के हाउजिंग डिपार्टमेंट के अधिकारियों से लेकर कॉंट्रेक्टर से लेकर एस्टेट विबाग के अधिकार यों से लेकर ऐसे कई अधिकारी है जो इस मुद्दे पर शंका की नजरों में आ रहे हैं अधिकारी है जो इस मुद्दे पर शंका की नजरों में आ रहे हैं अधिकारी है जो इस मुद्दे पर शंका की नजरों में आ रहे हैं अंधिर नगरी जो वहवट जे चे ते अमदावाद मुद्शिपल कोर्परेशन मा चाली रहा है जी देनेवाद कश्या पामाहिती माटे त्यारे आज मामले स्टेंडिंग कमिटी ना चेर्मेन देवांग दानी एशू निविदन आप यूचे संब्रावियतम ने बटवा नी अंदर EWS आवास जे बनेला हता मोटी संख्या नी अंदर जारे आवास हता त्यानों स्ट्रक्चल फ्टेबिलीटी रिपोर्ट नेगेटिव आवे होतो लगबग 15-70 वर्ष पहला आवास हो बनाव माँ आवे हता परिडा में आपने वाद केरे के त्या अगर जे फ्ट्रक्चल फ्टेबिलीटी रिपोर्ट नेगेटिव होवाने कारणे आज तमाम आवास जे तेमा डिमोलिशन नी कामगिरी हाल मा चालूचे अने आवनार समय गारा धर्म्यान तोटली डिमोलेस थे पची या अगर के परका निका रिवा ही कर्मा आवस ते ने कर्मा आवस